है दोस्तों आपका अपने चैनल APEX CAREER CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। 69 शिक्षक भर्ती में विवाद और परेशानियाँ रुकने का नाम ही ले रही। हमें सभी को पता है कि आज शाम तक या कल सुबह तक मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी और जिला आवंटन सूची जो है वो लग जाएगी। पहले जिला आवंटन सूची के लिए जब बात की गई थी तो गोरखपुर का एक सैंपल आया, उस सैंपल में जो अभिलेख मांगे गए वो अठारह बीस बारह अठारह से पहले के मांगे गए, लेकिन बहुत सारे विद्यार्थियों के पास वो अभिलेख नहीं है। और इन अभिलेखों की अगर यही क्योंकि सभी विद्यार्थियों का चयन एक ही आधार पर होगा, अर्थात ये माना जा रहा है कि सभी जिलों के लिए भी इसी तरीके के कंडीशन होगी, इसी तरह के जो अभिलेख हैं वो लगेंगे। और अगर पिचहत्तर के पिचहत्तर ज़िलों के लिए यही के यही अभिलेख लिखे तो इसमें बहुत सारे विद्यार्थी जो है वो बाहर होंगे उनकी कमी की वजह से। लेकिन दूसरी एक और बड़ी बात है, जिन विद्यार्थियों ने फॉर्म में गलतियाँ की हैं उनके लिए भी एक बड़ी परेशानी का सबब है कि अगर पीएनपी इस बात को मानता नहीं है कि वो इसमें संशोधन का मौका दे, जबकि हाई कोर्ट ने साफ कहा है कि मानवीय त्रुटि को विचार कर ही इस पर सुधार करें ताकि इसमें कोई पक्षपात या कोई गलती ना हो। इस बात को भी अगर पीएनपी ध्यान में रखेगा तो उन सारे बच्चों के लिए जिन्होंने फॉर्म में कुछ मिस्टेक उनसे हो गई है उससे उसको ठीक कर सकें वो। लेकिन इस तरह का पीएनपी में अभी कोई आश्वासन नहीं दिया है। अभी तक पता चला है कि करीब तीस हज़ार फॉर्म जो है वो reject हो गए हैं, जिस तीस हज़ार में से पंद्रह हज़ार तो उन विद्यार्थियों के हैं लगभग जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ के हैं। अब अड़सठ हज़ार पाँच सौ के फॉर्म reject क्यों हो रहे हैं उसकी मैं बात बताता हूँ। ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी कि जब भी आप किसी दूसरी जगह के लिए, जब आप कहीं वर्किंग होते हैं, कहीं सरकारी महकमे में आप नौकरी कर रहे होते हैं, अगर आप दूसरी जगह के लिए अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करने से पहले आपको एनओसी लेनी होती है। ये नियम तो है ही, यानी कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ को वो एनओसी अब नहीं लेनी है, वो उनको एनओसी बीस बारह दो हज़ार अठारह से पहले की उनके पास होनी चाहिए। जिनके पास एनओसी, जिन्होंने एनओसी लेके भरा होगा केवल वो ही केवल इसमें मान्य होंगे, बाकी लोग मान्य नहीं होंगे। ये एक बड़ी बात है क्योंकि एनओसी का मतलब होता है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी कि अगर विभाग को अनुमति को ऑब्जेक्शन नहीं है कि आप किसी और जगह चले जाएँ या आप कोई और फॉर्म भरें, तभी आप उसको फॉर्म भर सकेंगे। और ये ऐसा इसी में नहीं है, सभी जितने भी गवर्नमेंट के विभाग हैं, जितने भी आ, सरकार के जो विभाग हैं, उन सब में यही नियम लागू होता है कि अगर आप समान पद के लिए या उससे कम पद के लिए मांगी एनओसी तो एनओसी नहीं मिलेगी। आपको एनओसी उच्च पद के लिए मिलती है एक तो, और वो भी आपको एनओसी कभी भी फॉर्म कर फिल करने से पहले चाहिए होती है। तो इसमें अड़सठ हज़ार पाँच सौ विद्यार्थियों के जो पंद्रह हज़ार विद्यार्थी हैं जो इसमें ज़िले को अपने को स्व जनपद लेने के चक्कर में जिन्होंने फॉर्म भरा था, उनका बाहर जाना तय है। इसमें पंद्रह हज़ार नए अभ्यर्थी इसमें शामिल हो जाएंगे और वो कौन से होंगे जिनका गुणांक कम होगा। तो कम गुणांक वालों को ये लाभ होगा। वैसे तो मैं हमेशा से ही कहता आया हूँ कि जो मेरिट है वो कम जाएगी और मैं अभी भी कह रहा हूँ कि मेरिट कम ही जाएगी, लेकिन इसमें अब और फ़ायदा हो जाएगा कम गुणांक के विद्यार्थियों को जब ये पंद्रह हज़ार व्यक्ति फॉर्म जो है वो बाहर हो जाएंगे। दूसरी तरफ मैं बात करता हूँ उन विद्यार्थियों की, अभ्यर्थियों की जिन्होंने फॉर्म में गलतियाँ की हैं। तो मैं आपको बता दूं कि पीएनपी हंड्रेड परसेंट आपको कोई ना कोई ऐसा समाधान ज़रूर देगा जिसमें आप अपनी गलतियों को सुधार कर सकें, क्योंकि हाई कोर्ट ने ऐसे निर्देश दिए हैं उनको कि वो जो गलतियां हुई हैं जिससे मेरिट में कोई चेंज नहीं होगा, आप किसी की भूल के लिए उसका अधिकार नहीं रोक सकते, इसलिए यहाँ पर आपको ज़रूर ही उसमें संशोधन का मौका मिलेगा या कोई और प्रावधान मिलेगा। काउंसलिंग के टाइम में आपसे चेंज कराने की बात की जा सकती है। उधर मैं आपको बताता हूँ देखो कि जो पंद्रह हज़ार फॉर्म है जिन विद्यार्थियों की गलतियाँ की हैं उनको डरने की ज़रूरत नहीं है, वो ठीक हो जाएंगे और फिर वो उसमें आप भाग ले सकेंगे। मैं आप सभी के लिए शुभकामनाएं देता हूँ। Thank you, thank you very much.